बात जब जनता के सरोकार की होगी तब baat hindustan ki होगी। नमस्कार, मैं हूं यश खुराना और आप देख रहे हैं Punjab Kesari. देश में जवान नक्सलियों से लड़कर अपनी जान दे रहा है, तो वहीं सीमाओं की सुरक्षा करते हुए जवान आतंकवादियों से लड़ रहा है। और हमारी राजनीति के गलियारे में यह सवाल घुमर रहा है कि बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगना चाहिए। राजनेताओं को और कोई काम नहीं है। जवान आंतरिक और बाहरी रूप से लड़ रहा है, उनके लिए कुछ कदम उठाना चाहिए, लेकिन हमारे नेता बुर्के पर राजनीति कर रहे हैं। आज भी 16 जवान शहीद हो गए। हमारे नेता देश की सुरक्षा को खतरा मानते हुए बुर्के पर बैन लगाने की बात कर रहे हैं। खैर, आज मजदूर दिवस है। मजदूरों की देश में स्थिति क्या है, मजदूर दिवस क्यों मनाया जाता है, बताऊंगा सब कुछ तफसील से, लेकिन सबसे पहले देखिए आज की बड़ी खबरें। में 24 घंटे में नक्सलियों का दूसरा हमला, IED ब्लास्ट में 16 कमांडो शहीद। नक्सलियों के IED ब्लास्ट में 16 कमांडो शहीद, पीएम मोदी ने जताया दुख। मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे गठबंधन प्रत्याशी तेज बहादुर का नामांकन रद्द। tej bahadur yadav ने कहा, बीजेपी मुझे निशाना बना रही है, नहीं चाहती कि वाराणसी से लड़ूं चुनाव। रामनगरी में बोले पीएम मोदी, हमारे लिए जनता का प्यार देख सपा बसपा वालों का बढ़ जाता है बीपी। शिवसेना ने की भारत में बुर्के पर बैन की मांग। रैली में बोली जया बच्चन, पूनम सिन्हा नहीं जीती तो मुझे मुंबई में नहीं मिलेगी एंट्री। लखनऊ में गैस चूल्हे के गोदाम में लगी भीषण आग, मासूम समेत 5 की जिंदा जलकर मौत। अजय माकन ने कहा, आपके साथ गठबंधन होता तो सभी सातों सीटें जीतते, पर अब नहीं। जैन मुनि पर आपत्तिजनक ट्वीट करना विशाल डडलानी को पड़ा भारी, लगा 10 लाख का जुर्माना। इस देश में राजनीति का मुद्दा क्या बन जाए कुछ पता नहीं, लेकिन एक बात तो तय है कि राजनीति करने के मुद्दे राजनीतिज्ञों से पूछने चाहिए, क्योंकि वो कभी हनुमान जी की जाति बता देते हैं, सेना के नाम पर वोट कैसे मांगते हैं ये भी बता देते हैं। चुनावों के दौरान बुर्का पहने या ना पहने, अब ये राजनीति करने का मुद्दा बन गया है। अब राजनेताओं को बुर्के में भी राजनीति दिखने लगी है। शिवसेना ने श्रीलंका की तर्ज पर देश हित में बुर्का और नकाब पर बैन लगाने की मांग के साथ ही इस विषय पर राजनीति तेज हो गई है। शिवसेना ने यह मांग ऐसे समय में की है जब देश में लोकसभा चुनाव चल रहा है और 3 चरणों की वोटिंग बाकी है। केंद्र में फिर से सत्ता की वापसी में जुटी बीजेपी ने भारत में बुर्का पर प्रतिबंध को गैर जरूरी बताया है, लेकिन भोपाल से बीजेपी उम्मीदवार साध्वी प्रज्ञा ने इस मांग का समर्थन किया है। बीजेपी के प्रवक्ता जीवीएल नरसिम्हा राव ने भारत में बुर्के पर बैन की मांग का विरोध किया। उन्होंने कहा कि भारत में बुर्के में बैन की जरूरत नहीं। दूसरी ओर बीजेपी की ओर से भोपाल प्रत्याशी और हिंदूवादी नेता साध्वी प्रज्ञा ने इस पर देश हित में बैन का समर्थन किया है। मतलब बीजेपी के नेताओं के विचारों में भी मतभेद पैदा हो गया है। एक समर्थन कर रहा है तो दूसरा विरोध कर रहा है, बात भी बिल्कुल स्पष्ट नहीं है।
इस पर साध्वी प्रज्ञा ने कहा कि किसी कारण से अगर कोई इस माध्यम का लाभ उठाते हैं और इससे देश को नुकसान पहुंचता हो, लोकतंत्र खतरे में हो या फिर सुरक्षा खतरे में हो, तो ऐसी परंपराओं में थोड़ी ढील देनी चाहिए। कानून के जरिए बैन लगाया जाए, इससे अच्छा है कि वो खुद ही इस पर फैसला लें। यानी कि साध्वी प्रज्ञा सीधे तौर पर कानून की धमकी दे रही है जनता को। आगे साध्वी ने कहा कि अगर कोई इसके जरिए गलत काम करता है तो उनका ही पंथ बदनाम होगा। तो वहीं नरसिम्हा राव ने कहा कि बुर्के पर फिलहाल पाबंदी लगाने की जरूरत नहीं है। हर देश में हर देश को अपनी सुरक्षा के हिसाब से फैसला लेना होता है। हमारा देश सुरक्षित है। अब आपको यह बताता हूं कि ये मुद्दा आखिरकार उठा कैसे था, सुनिए। इससे पहले बीजेपी की सहयोगी पार्टी शिवसेना ने श्रीलंका में ईस्टर संडे पर आतंकवादी हमले के बाद वहां की सरकार की ओर से बुर्के पर प्रतिबंध लगाए जाने संबंधी नियम लाने की योजना का हवाला दिया था। हमलों में 250 लोगों की मौत हो गई थी। बहुत अफसोस वाली बात है। शिवसेना ने अपने मुखपत्रों सामना और दोपहर का सामना में आज छपे संपादकीय में कहा, इस प्रतिबंध की अनुशंसा आपातकालीन उपाय के तौर पर की गई है, जिससे कि सुरक्षा बलों को किसी को पहचानने में परेशानी ना हो। नकाब या बुर्का पहने हुए लोग राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा हो सकते हैं। मैं नेताओं को हिदायत देना चाहता हूं, मुफ्त में ले लीजिए, कि बुर्के से ज्यादा उनको देश के बारे में सोचना चाहिए कि किस तरह देश को आगे बढ़ाना है। किसी मजहब की परंपराओं, उसकी संस्कृतियों को नहीं छेड़ना चाहिए। पहले से ही देश में हिंदू मुस्लिम इतना हो रहा है, हर जगह हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, कहीं अब ये नौबत ना आ जाए कि बुर्का बुर्का भी होने लगे। नेताओं को ये चिंता नहीं है कि रोजगार कैसे पैदा करें, लेकिन उनको बुर्का बुर्का करने में ज्यादा मजा आ रहा है। नेताओं को ये चिंता नहीं है कि स्कूल में अध्यापक नहीं है, कॉलेज में प्रोफेसर नहीं है, जिससे शिक्षा व्यवस्था खराब हो रही है, लेकिन ये चिंता है कि बुर्का हटना चाहिए। सुरक्षा का ही सवाल है तो सुरक्षा व्यवस्था को और ज्यादा मजबूत किया जाए ताकि देश को खतरा ना हो और जवान शहीद ना हो। आज फिर 16 जवान शहीद हो गए, इसमें तो कोई बुर्का पहनकर नहीं आया था, तो इसलिए बेहतर है मजहब की परंपराओं और उनकी संस्कृतियों में नेताओं को दखल अंदाजी नहीं देनी चाहिए और देश पर ध्यान देना चाहिए। अब एक बात और सुनिए, आपके काम की हो सकती है, थोड़ा कानूनी पेचीदगियां हैं। भारत में धर्म की स्वतंत्रता भारत के संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 द्वारा एक मौलिक अधिकार है। आधुनिक भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में अस्तित्व में आया था और भारतीय संविधान की प्रस्तावना में 1976 में संशोधन करके कहा गया है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। संविधान का अनुच्छेद 28 कहता है कि भारत के प्रत्येक नागरिक को शांति से अपने धर्म का अभ्यास करने और बढ़ावा देने का अधिकार है। तो नेताओं को इतनी दिक्कत क्यों है? नेता क्या संविधान का अनुच्छेद 28 भूल गए हैं क्या? Centre for the studies of developing societies के संस्थापक ने लिखा है कि भारत की एक सभ्यता नींव पर बना देश है जो बुनियादी रूप से सहिष्णु है।
बात भी बिल्कुल ठीक है। नेताओं को इसके बारे में सोचना चाहिए और अपने ऊल जलूल बयानों से बचना चाहिए। ये भी सुनिए, संयुक्त राष्ट्र ने एक साल पहले 2018 में अपनी ह्यूमन राइट्स कमेटी के जरिए बुर्के पर प्रतिबंध को गलत बताया था। उनका कहना है कि ये महिलाओं के अधिकारों का उल्लंघन तो है ही, साथ ही धार्मिक तौर पर उनके विश्वासों को ठेस पहुंचाने वाला भी है। तो नेताओं को समझना चाहिए। आज मजदूर दिवस है तो सोचा कि आज मजदूरों की स्थिति पर चर्चा की जाए। बात चाहे किसी भी देश की हो, मजदूरों की स्थिति हमेशा चिंता का विषय रही है, कोई दो राय नहीं है बात में। अमूमन जगहों पर इन्हें अपने काम के एवज में कम मजदूरी ही मिलती है। हालांकि दुनिया में कुछ देश ऐसे भी हैं जहां मजदूरों की हालत बहुत अच्छी है और इन्हें अच्छी खासी सैलरी भी मिलती है। बताऊंगा आपको बाद में। लेकिन लेकिन भारत में मजदूरों से लेकर गरीबों का यही हाल है, क्योंकि मजदूरों के लिए मनरेगा स्कीम में ही ऐतिहासिक बजट देकर सरकार ने जताया था कि यही कि उनका हाल बदल जाएगा पहले की तुलना में। इस देश में कुल मनरेगा मजदूर 25 करोड़ 17 लाख हैं और इसमें से जॉब कार्ड धारक 12 करोड़ पैंसठ लाख हैं और काम मिला सिर्फ चार करोड़ छियासी लाख इकतालीस हज़ार एक सौ बत्तीस को। इसमें मजदूरों को 100 दिन काम मिलता है, लेकिन वो भी तय नहीं है। और इन मजदूरों को पैसा बटा सत्ताईस लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये। दिहाड़ी बहुत कम है, गुजर बसर करना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो आप हालात का अंदाज़ा लगा सकते हैं। राजनीतिक दल मजदूरों को अब 150 दिन काम देने का वादा कर रहे हैं अपने घोषणा पत्र में। चुनाव चल रहे हैं ना, इसकी ज़मीनी हकीकत आप और मैं जानते हैं। सच यही है कि 100 दिन काम मिलना भी मजदूरों के लिए अब ख्वाब हो गया है। 10% मजदूरों को भी 100 दिन काम नहीं मिल रहा है, जिन्हें काम मिला उनको पेमेंट नहीं हो रहा। कई राज्यों पर मनरेगा मजदूरों का करोड़ों रुपया बकाया है, लेकिन पेमेंट नहीं हो रहा। तो मजदूरों के सामने जीने मरने का संकट खड़ा हो गया है और राज्य सरकारें और सरकारें 150 दिन काम देने का वादा कर रही हैं। अब आपको ये बताता हूं कि किस राज्य पर कितना बकाया है, यानी कि उन्होंने मजदूरों का कितना पैसा देना है। उत्तर प्रदेश ने ग्यारह हज़ार दो सौ उनतालीस करोड़ रुपए, नॉर्थ ईस्ट स्टेट के राज्यों ने नौ हज़ार छह सौ पचानवे करोड़ रुपए, पश्चिम बंगाल ने छियासठ सौ चार करोड़ रुपए, बिहार ने पचपन सौ बहत्तर करोड़ रुपए, कर्नाटक ने चार हज़ार पाँच सौ पचास करोड़ रुपए, मध्य प्रदेश ने चार हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए, आंध्र प्रदेश ने चार हज़ार दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए, maharashtra ने चार हज़ार एक सौ बावन करोड़ रुपए, राजस्थान ने दो हज़ार पाँच सौ उनचास करोड़ रुपए, तेलंगाना ने दो हज़ार चार सौ चौवन करोड़ रुपए और अन्य राज्यों ने बारह हज़ार पाँच सौ बाईस करोड़ रुपए मजदूरों को देने हैं। उनको पेमेंट नहीं हो रहा और बात कर रहे हैं डेढ़ सौ दिन काम देने का। तो समझिए देश में मजदूरों की स्थिति है क्या। अब मैं आपको यह बताता हूं कि दूसरे देशों में, दूसरे देशों में मजदूरों की स्थिति क्या है। सुनिए, Organisation for Economic Cooperation and Development की रिपोर्ट के मुताबिक इसमें लग्जमबर्ग पहले नंबर पर है। यहाँ सालाना न्यूनतम मजदूरी करीब चौदह लाख चौहत्तर हजार रुपये है। नीदरलैंड में चौदह लाख तैंतीस हजार रुपये मजदूरों को मजदूरी मिलती है। ऑस्ट्रेलिया में मजदूरों को चौदह लाख अट्ठारह हजार रुपये मिलता है। और भी बहुत से देश हैं जहां मजदूरों को लाखों रुपए मजदूरी मिलती है, लेकिन हमारे देश की स्थिति आप जानती हैं।
तो ये थी देश की स्थिति और दूसरे देशों में मजदूरों की क्या स्थिति है, एक तुलनात्मक विश्लेषण कह सकते हैं इसे। अब आपको बताता हूं ये मजदूर दिवस क्यों मनाया जाता है, इसकी शुरुआत कैसे हुई, थोड़ा ज्ञान वाली बात है, ले लीजिए। आज एक मई है, पूरे विश्व में मजदूर दिवस यानी कि लेबर डे 2019 मनाया जा रहा है। अब इस अवसर पर भारत समेत दुनिया के करीब 80 देशों में राष्ट्रीय अवकाश है। मजदूर दिवस नहीं, विद्रोह और शहादत का दिवस एक मई। एक मई का इतिहास खंगालने पर यह भेद खुलता है कि इसी दिन दुनिया की सबसे ताकतवर देश के मजदूरों ने अपने अपने मालिकों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। वे सड़कों पर उतर गए थे, हड़ताल पर बैठ गए थे। यह मामला अमेरिका का था। वहां की कंपनियों में काम करने वाले वर्कर्स ने काम के आठ घंटे करने की लंबी मांग के बाद काम बंद कर दिया था। अभी हड़ताल शुरू हुए ढंग से चार दिन चार दिन भी पूरे नहीं हुए थे, अमेरिका के शिकागो में हे मार्केट में धमाका हो गया। मजदूर पहले से ही सड़क पर उतरे हुए थे, पूरे देश में हड़कंप मचा हुआ था। इस धमाके ने प्रशासन का धैर्य तोड़ दिया, लेकिन कुछ दिनों सब कुछ सामान्य हो गया, कुछ दिनों में। हालांकि वर्तमान में आठ घंटे की शिफ्ट शुरुआत यहीं से हुई थी। खैर मनाइए, कई सारी कंपनियां मजदूरों की ये मांग मान ली थी कई सारी कंपनियों ने। इसके बाद पेरिस में साल अठारह सौ नवासी में फिर से एक बार मजदूर इकट्ठा हुए। इसे अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन का नाम दिया गया। इसमें पहली बार अठारह सौ छियासी में मई महीने में जान गंवाने वाले मजदूरों को याद करते हुए एक मई को मजदूर दिवस मनाने का फैसला किया गया। भारत में मजदूर दिवस की शुरुआत चेन्नई में एक मई 1923 को हुई थी। तब भारतीय मजदूर किसान पार्टी के नेता कामरेड सिंगरावेलू चेट्टियार इस वैश्विक दिवस की भारत में शुरुआत करने पर पड़े थे। इसके बाद चेट्टियार के नेतृत्व में मद्रास हाईकोर्ट के सामने एक बड़ा प्रदर्शन किया गया था। इस दौरान दत्त, इस दौरान दत्तात्रेय नारायण सामंत उर्फ डॉक्टर साहिब और जॉर्ज फर्नांडिस ने भी इस आंदोलन को इस आंदोलन को आगे बढ़ाने में अहम भूमिका निभाई थी। तभी यह दिवस भारत में भी एक राष्ट्रीय अवकाश का दिन बन गया और आज हम मजदूरों का दिवस मना रहे हैं। तो ये थी महत्वपूर्ण खबरें। अब आपको बताता हूं आज का इतिहास, ध्यान से सुनिएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मजदूर दिवस मनाने की शुरुआत एक मई अठारह सौ छियासी को हुई थी। आज सब कुछ ये है, मजदूरों वाला है। अठारह सौ नवासी में अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन में ऐलान किया गया कि हेमा मार्केट हेमा मार्केट नरसंहार में मारे गए निर्दोष लोगों की याद में एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस के रूप में मनाया जाए। भारत में मजदूर दिवस की शुरुआत लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान ने एक मई 1923 को चेन्नई में की थी। उस समय इसे मद्रास दिवस के रूप में मनाया जाता था, लेकिन अब इसे पूरे इंटरनेशनल लेबर डे के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत आने वाली अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संस्था दुनिया भर में लेबर क्लास के लोगों का जीवन स्तर सुधारने की दिशा में काम करती है। एक मई के ही दिन यानी कि आज ही के दिन यह संस्था दुनिया के अलग अलग हिस्सों में रैली और मार्च निकालती है ताकि मजदूर उत्पीड़न, न्यूनतम मजदूरी कानून और प्रवासी मजदूरों को लेकर जागरूकता फैलाई जा सके, उनको भी इस बारे में पता लग सके। अब वक्त हो गया आपसे विदा लेने का। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ, नए इतिहास के साथ, जिसमें बात करेंगे आज के हिंदुस्तान की और आपके सरोकार की। धन्यवाद।